कक्सानों के सभी विद्यारती जो प्रदान मंत्री SSV चात्रोरती योजना की तैयारी कर रहे हैं आप सभी दोस्तों का हारदिक स्वागत हैं दोस्तों आज हमारा आपके लिए मोडल पेपर हैं 5 वा इससे पहले 4 मोडल पेपर हो चुके हैं अगर आपने वो नई देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाना वहाँ पर आपको सभी मिल जाएंगे क्योंकि दोस्तों हमें एक भी किशन नहीं छोड़ना हैं सभी याद करना है और एक और बात की हमारा जो वीडियो हैं वो रोज आपके लिए साम को 5 बज़े आता है तो 5 बज़े आपा कर देख सकते हो और तीसरी बात यह हैं कि हमारा जो चैनल है वो आपके तैयारी आपके सिलेबस के अनुसार करवा रहा हैं और उसमें हम सबसे पहले आपका विग्यान का सिलेबस ले रहे हैं तो यह विग्यान के लिए हमारा पांचवा वीडियो हैं जैसे ही विग्यान का सिलेबस कवर हो जाएगा उसके बाद हम सामाजी को और उसके बाद हम मेत को और उसके बाद हम रिजनिंग को लेंगे इस तरीके से चारो जो आपके portion है वो complete हो जाएंगे यहाँ पर तो चलिए फिर आज का वीडियो सुरू कर लेते हैं क्या-क्या important question है उनको देख लेते हैं परला question आपसे पूछ रहा है कि cellulose बड़ी संक्या में इकाईयों से बना होता है यानि कि यह जो cellulose होता है यह किन से बना होता है यह आपसे पूछ रहा है तो इसका right answer क्या होगा इसका right answer हो जाएगा glucose से cellulose जो होता है इसमें कहीं सारे glucose मिलकर क्या बनाते हैं cellulose बनाते हैं तो आपको यह याद रखना है कि cellulose जो है ना वह glucose मिलकर बनाएं अगर आपको याद ना रहे तो इसे याद करना यहापर लिखा होँआ है शेलू का मतलब इसे याद करना सीला क्या याद करना सीला और सीला क्या पीती है glucose पीती है तो बस cellulo जो और glucose जैसे करके relate कर लेना बाकी आपका न एक हमारा एप है जिसका लिंक आपको description में मिल जाएगा उस एप पर क्या होगा परतेक रवी वार को अभी जब तक हमारा syllabus कवर नहीं हो जाता तब तक परतेक रवी वार को यानकि संडे को आपका टेस्ट लिया जाएगा जो भी हम एक सब्ता में पढ़ेंगे उसका पूरे का टेस्ट लिया जाएगा तो इस एप को जरूर इंस्टोल करें लिंक इसका description box में मिल जाएगा ठीक है तो वहाँ पर आपका क्या होगा अच्छे से revision हो जाएगा और आप जो दूसरे विद्यारती हैं वो तो सिर्फ पड़ी रहे हैं तो जब आप टेस्ट दोगे कोई भी टेस्ट नहीं दे रहा हैं लेकिन जब आप टेस्ट दोगे तो इनमें से right answer हो जाएगा सभी वो प्रियुक्त सभी जो synthetic fiber होता है वो मजबूती भी होता है और वो ज्यादा लंबे समय तक टिकता भी है अगला question देखो तीसरा question हमसे क्या पूछ रहा हैं नेमने लिकित में से कौन thermoplastic नहीं है आप से ये question भी काफी बार पूछा जाता है न इसको दूसरे तरीके से भी पूछ सकते है क्योंकि exam किसी भी तरीके से आपका examiner जो है किसी भी तरीके से question बना सकता है तो हम तो सारे areas को cover करेंगे तो सबी से कुछ जादा पढ़ना होगा कुछ तोड़ा सा अलग करना होगा तबी तो हम टौपर बनेंगे तो देखो examiner क्या नहीं है sera क्योंते आगे बढ़ते हैं ऑर किसदी च्परफा ये इसा इस से बना तार बहुत ही सब से इंदा sy 0 अगर मालो कोई हमने एक ऐसे तार बना लिया तो वह मजबूत होगा क्या वह नहीं होगा मजबूत ओसे अगर हम दोर से पीटी से क्या इनमें से क्या बनाया जाता है तो इसका राइट अंस हो जाएगा पॉलिष्टर क्या हो जाएगा आप इसे याद रख लो पिर जब आप टेस्ट दोगे तो वहाँ पर और भी जादा आची तरीके से आपको याद हो जाएगा और फिर आप ये भी जान पाओग कि इनमें से किसका उपयोग किया जाता है तो इसके बनाने में किसका प्रियोग में किया जाता है य आप से पूछ रहे हैं तो चेड क्वशन का हमारा एंस तो उसको बख तो वहां उससे कोई बात करने के लिए नहीं रहेगा तो वह क्या करेगा टेप लेके गूमता है तो तो कुक वेर से क्या बना कि मला कुक वेर बनाने में किसका यूज किया जाता है आप टेप का मतलब टेफ लोन तो यह से याद रह जाएगा और यह किन मानों दोस्तों जब आप टेश्ट दोगे न तो वहां पर आपको यह चीज़े इसली आपके माइंड में जाएगी यहार इसको तो हमने ऐसे याद किया था अब देखते हैं हम अपना क्यूशन साहत्वा निम्र लिकित में से किसका यूज यह इंपोरेंट क्यूश से कोन नीचे ता पहन कर तो आप याद करो कि नाइक कुदाता नाइक कुदाता तो बस याद हो जाएगा किसे बना होता है नाइलोन से बना होता है है याद हो जाएगा मिलब किसे कंच एसे कंड़े होते है जिन में असाणी से पड़ते घोर्फ है तो एसना नहीं होते है जोना गौन लगड़ी के गुद्दे का उपयोग निमन को तयार करने के लिए किया जाता है, बताओ लकडी का जो गुद्धा होता है, उसका प्रियोग, इन में से क्या बनाने के लिए, या किस के साथ किया जाता है, या आपको बताना है, तो नाइंथ का अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, नाइंथ का अपना हो जाएगा, रियो उनको अब आप इसको किसी रख़ोगे तो लकड़ी का गुद्धा है न मुलती है ना तो यह खेने लकड़ी और लकृषन हम कहीं बहर क्या पड़ते थे लड़की तो लड़की पर देते हैं अब वे थिर T तो बस हो गया याद आपको क्या दिक्कत है लकडी लड़की लड़की का मतलब रिया तो लकडी के गुद्दे का उपयोग किया जाता है रियोन के साथ रियोन को तयार करने में आगे देखो निमनलिकित में से कौन गर्म करने का गर्म करने पर नर्म हो जाता है और फिर उसे विबिन आकारों में धाला जा सकता हैं मतलब इनमें से एक ऐसा प्लास्टिक है जिसको अगर हम गर्म करें तो वो नर्म हो जाएगा और फिर नर्म होने पर हम उसे कोई भी सेप दे सकते हैं तो बताओ इनमें से वो कौन सा हैं आप से ये क्विशन पूछ रहा हैं जिसका जाद रख सकते हैं कि यह तो ना धर्म एक तरीके से थर्म पर चल रहा है और जो धर्म पर चलता है न वह बेचरा नर्म होता है तो इसे याद कर लो धर्म और थर्म पूपलाइट यह आद करना होगा दोस्तों वहां पर एक्जाम में जब आप जाओगे न तो कंफ्यूज ह क्यार पर यह राइट होगा यह हाँ तुरा क्यार ने लेकिन देकर चुरत्व में लिक्तम ऐसे कौंब पर घरिंज होने फने पर गर्म करने पर नर्म नहीं होता अभी हमने देखा कि जो Thermo Plastic था, अगर हमने उसको गर्म किया, तो वो नर्म हो जाएगा बेचरा, लेकिन अब वो बताना है जो एक बार Set हो गया ना, अब फिर उसको गर्म करो तो भी वो नर्म नहीं होगा, तो बताओ इसका Right Answer क्या होगा, इसका Right Answer हो जाएगा Thermo Setting Plastic, देख और जो भिकट जाएगा वो बेटरा धर्म पर चल रहा है तो थर्मो प्लाइस्टिक हो जाएगा ठीक है ना एसे याद रख ले ना अब इन में कोई भी दिक्कत नहीं होने चाहिए वरना तो बड़े-बड़े बच्ची होती है उनको भी इसमें दिक्कत होती है लेकिन आप इ देखा तूहीं क्यों कोई क्या जाता है इसके पीचे का कारण पूच रहा है आपसे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा येर संक्षा रह तोकि वह क्या होते हैं गेर संक्षा रहोते हैं इसका मतलब हैं कि हम अगला तोड़ा परसके बरिस्ड़ बने होते हैं जैसे अभी हम ने देखा कि वो जो होता है ना जिसे रसियां हो गई चड़ने की और वो क्या बोलता अभी हमने बोलता उड़ने का वो पेरासूट तो वो किसे बना होता था हमने देखा था कि पेरासूट कौन उड़ाता पेरासूट पान कर नाई उड़ाता तो अब हमें बताना है कि जो तूत बरस हो कभी क्या वो जो पूरे के पूरे नेमने लिकित में से किसे पुनर्चक्रीत किया जा सकता है मतलब वापस पुनर्चक्रीत वापस उसको बनाया जा सकता है उसको यूज किया जा सकता है तो बताव इसमें से यहसा कोन है जिनको पुनर्चक्रीत कर सकते हैं तो जाएगा telephone उपकरन जो टेलिफवन होता है ना उसके भी उपकरन है उनको दूबरा से मतलब उस के में ला सकते हैं तो पलाच्टी पीरिग नई ला सकते cooler handle भी but just को कोई भी विसा कउड़ दोपी है एक तूबर तो फिर उस binge तो यह राइट आंसर हो जाएगा इनका हम पुनर चक्रन नहीं कर सकते हैं वह रेसा जो जलते हुए कागज की गंद के साथ में आसानी से जल जाता है उस रेसे का नाम आपको क्या करना है उस रेसे का नाम आपको बताना है इसका right anser क्या होगा इसका भी राइट आंतर होजाएगा कपास यह कपास ना कोई भी कागज जल रहा है तो उसकी गंद के साथ में आसन हिसे इसे जल जाएगा यहासे बहुत जब़ते हैं कों thermal setting plastic है बहुत ही जदा important अब को बता। अबी हमने चलो आपना ऐसे जब पड़ो ना तो ए भी जरूर अपने माइंड में लाया करो कि thermosating plastic है इससे समधित हम भी हमने क्या देखा था question अभी हमने देखा था कि जो thermosating plastic होता है ये एक बार set ओने पर क्या होता है फिर बिगड़ता नहीं है फिर nerve नहीं होता है तो यह वह वापस बेक में नहीं आएगा यहां पर क्या लिख रहा है ना तो वापस वह बेक नहीं आएगा इसे याद करें ना तो बेक लाइड के हैं एक थर्मो सेटिंग प्लास्टिक है नेमने लिकित में से कौन सा जानवर के बालों से प्राप्त होता है बहुत ही ज़यदा है कि जानवर के कोन ते सिंग कोन नकाम३ा tay लिकिन बोइब हो गई उपंता निकाल नाइलोन यह सबी तरीक से रेसे हैं जो बनाए जाते हैं लेकिन यहाँ पर वो बताना आई जो पोड़ों से में प्राप्त होता है तो निस्वे का राइट अंसर क्या हो जाएगा रियोन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रियोन हो जाएगा, तो आप इसे भी याद रखते को, ब payroll को पहले को पहले को क्या हैं कि पहले किसा पॉधिछ और ले ने पॉधिघ देज किसे दिख नएक पॉधिए झाऊने कशन सीजद्द करती हैं, नाईलोन क्या है एक synthetic fiber है जिसे synthetic का मतलब है जो हमें मतलब मशीन से बनाया जाता है या factory ओ में या कारखानों में बनाया जाता है अब देखो यह प्राकरतिक है यह तो पेड़ों-पोदों से मिलता है जूट भी पेड़ों से से पूछाएं प्राकर्तिक तो यह सभी तो वही मनुस्यों के दोरा बनाई जाते हैं लेकिन यह कपास है ना यह एक प्राकर्तिक बहु केटें इसको समाप्ति नहीं होती है यह नहीं है यह नहीं कि इसको समाप्त हो जाएगा जाल तो तो फोटे दिनों बात गए हो जाए धो तो यह सभी तो भुदिकरेबल को बहुत ही जड़ाब की पसंद करती हैं, तो अब इन में से बताओ, कि जो रियोन है वो क्या है आपको बताना है तो 23 वे का अपना राइट आंसर हो जाएगा ये क्रत्रिम है क्या है ये क्रत्रिम है नाइलोन भी नहीं है क्रत्रिम नाइलोन भी नहीं है तो ये क्रत्रिम हो जाएगा एक तरीके से अगला किसन देखो तो इसवा पोदों में भी यह थी ना प्रक्रति के राग्वरा प्राफत होता है प्लास्टी से मिलेगी यह तो je समेंट भी नहीं मिलेंगा तो लकड़ी की से मिलती है प्रक्र्डरिस लकडी में मौजूतis jeśli मिलता अव्य हम से पूछेर के clinic प्लीमर मिलता है क्या होता है तो राइट ऑट उसका हो जाएगा चैनलोजी होता है उसमें भीम्सटने में से कौनछा कच्छरा bio-degradable है आप अब बायो डिगरेबल का मतलब अभी अब नहीं समझाता यानि कि जो चोटे चोटे जो जीव होते हैं उनके दृआओ जिसको समाप्त किया जा सकता है वह होता है बायो डिगरेबल तो बताओ इन में से कौन सा बायो डिगरेबल होगा भाई लोगा तो समाप्त होगा नहीं सिमेंट फल के चल के समाप्त हो जाएंगे तो ये अपना राइट अंसर हो जाएगा 27 वेगा B यानि कि फल के चल के क्या है बायो डिगरेबल होते हैं पॉली कोट ए और कपास से मिलकर बना होता है कि क्या पॉली खोल तो यह इसको जरूर यहाद रखें पोली का मतलब क्या होता रही है तो बिस यह रहला और प्लीअश्टर कर लो तो पोली खतार है चैनि होगा यही तो आपको याद करना है उन जैसा दिखने वाला synthetic fiber क्या मैंwhat इन मेंसे कौन है जो उन के जेसा दिक्ता है तो तीसवे का अपना right answer हो जाएगा acrylic यह जो acrylic होता है वो उन के जेसा दिखता है अब इसको यह से यादगरो बह thu उन के जेसा यानिक एक जेसा है उन और acrylic एक जेसा है, क्या है यह एक जैसा, एक जैसा, एक रहाने एक जैसा, किसके जैसा, उनके जैसा, अगला जुशन देखो, अब यह दोसरे चैप्टर के क्युशन आ गया आपके, वह धातु जिसमें तनु के साथ हाइडरोजन के बुलबले बनने की दर सबसे ज़ादा होती है, तो वह धातु आपको बत बनने की दर सबसे ज़ादा होती है, जो दोस्त अभी तक भी टिकरा है ना, आप मान के चलो, अभी तक ना, जिसे मान लोग इस वीडियो को स्टाटिंग में सो लोग भी देख रहे होंगे, तो मान के चलो, अभी ना, मिनिमम मादब 20% 20% भी ज़ादा हो गए, आप मान के च क्यूशन आ सकते हैं, अब मालोग गरीन में से क्यूशन आ गए, तो उनका अंसर कौन देगा, आप ही दोगे, तो जीतने के ज़दा संभाव ना, किस की हैं, आप की हैं, तो जो सबसे ज़दा पढ़ेगा, उसी को मिलेगा, तो आप अगर अभी तक ठिक रहे हो, तो अपने अभी तक बने रहे हो, उसके लिए धन्यवाद, और आप सभी का बेस्ट अब लग का आप अभी तक बने रहे हो, किर आगे बढ़ते हैं, वह अधातु जिसका गलनाग बहुत अधिक होता है, यह इंपोर्टेंट क्यूशन है, उस अधा, अब यहां पर यहां पर अधातु पूचिए, तो कौन सी अधातु का, इसको अपने दिमाग में बेटा लेना, स्क्रिन सोट ले लेना, अच्छे से इसको याद करना, और हाँ, जो टेस्ट में पूचा जाएना, उनको बार-बार याद करना, क्योंकि वहां पर इंपोर्टेंट, जो मलब इनमे से भी जो एक जिसका गलनाग सबसे जादा होता है, किसका अधातु का, मलब ग्रेफाइट का, जरूर याद रहे किसको, वह अधातु जो विदूत की सूचालक है, यानि कि वह अधातु बता नहीं है, जिसको अगर हम लाइट से जोड़ देंगे, तो करन्ट आ जाता है, तो इसका भी र जो कमरे के ताप पर तरल होती है, मतलब ये जो तीन कुषन ना, इनको अपने दिमाग में बिठा लेना बहुत ही ज़्यादा है, वह अधातु जो कमरे के ताप मान पर तरल होती है, आपको बताना है, तो चोट एक आपना राइट आंसर क्या होगा, ब्रो मीन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ब्रो मीन, अब जेको इसको तो याद रख लोगी, अधा तो तो आप जरूर याद रखना, मीन क्या होती है, मचली होती है, और मचली किस में तेरती है, पानी में, पानी कैसा होता है, तरल, तो बस याद रख लेना, अधा तो जो कमरे के ताप मान पर तर पेकिट में संग्रीत नहीं किया जा सकता अब उस डातु का नाम आपको बताँ जिसे पैक किट में नहीं पेक कर सकते तो ऐसी कौन सी दात को हम पैकING नहीं कर सकते। अगला क्यूचन है वक तो यहाज़ा है यायनिकि एक तो होता है सबसे ज़्यादा चालक जार्ट जबहुत ही जदाग झायगी करंध आजये लेकिन अब आपको वह बताना ही जिसमें एक तरह के से क्रंठ नाम मातर का आता है तो वो prosecutor को सी मंदिर का ओं इतलो लो ऑपने मारा पीटा इसको तो वह टण क्या वाज आसे इस गुन को क्या बौलते हैं यही आप से पोचा है इस गुन को बौलते हैं दोनि हीनता क्या जान बोलते हैं इसको अग्रा किसे ने गुंड को का जाता है उत्पन करने के दोनी हिंता चलो यही ठीए कैंपने अभी के लिए वह धातू जो हवा के साथ प्रितिप्रिया करके, अपनी सत पर एक सुर्ख्शातमक प्रत विक्शित करती है, उसको क्या बोलते हैं, वो कौन ची धातु हैं, जो हवा के साथ प्रृतिप्रिया करती है, अभुषे इससे उतिका मिश्रन होता है और इसके साथ पर्तिक्रिया करके अपनी सतबर्य सुरक्षात्मक प्रत विक्षित करती है . तो वो धातू कौंची है तो इसका राइट अन्स होजाएगा अलूमीनियम कौंची तातू है अलूमीनियम धातू है इसके साथ ये क्या हैं मतला ये ये हैं कि जैसे मालो कोई लोहा हैं ये लोहा हैं अब लोहे के उपर अगर हम अलुमीनियम की परत चड़ा देंगे तो पिर इसके उपर काट जो वो जंग नहीं लगेगा अना तो ये परतिकरिया करती है हवा के साथ में और एक तरीके से सुरक हवा पानी और अमले से संक्षारण नहीं होने वाली धातु कौन सी हैं मतलब वो धातु आपको बतानी है जो हवा पानी और अमले से उसको कोई फरक नहीं पड़ता जिसे लोहा हैं उस दिरे दिरे मतलब एक तरीके से उस पर जंग लग जाता है लेकिन वो धातु बतानी है जिस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता तो 10 वे का अपना राइट आंसर हो जाएगा जिंक जिंक जो होता है ना इस पर हवा पाने इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता तो जिंक अपना राइट आंसर सोरी जिंक नहीं होगा इसका राइट आंसर तीस वे का राइट आंसर अ पिछले वीडिएो में भी पढ़ा था था सोडियम नहीं नौकट कटोर होती हैं लेकिन कुछ अपवाद होते तो यही एक अपवाद है और आपसे पूछे जाते यह थाद़่र ओधियों तन्य का मतलब जिसे यह तार है इसको खीचा जा सकता है खीचने पर यह लंबा हो जाएगा इसको बोलते तन्य था तो बताओ क्या सभी धात्वी यह तन्य होती है इसका राइट आंसर आपको बताना है इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या वाजाएगा इसका राइट आंसर इसका राइट आंतर हो जाएगा C आम तोर पर जो धात्म उत्विश्ट के गोल में तामबा मिलाया जाता है तो क्या होता है बताओ अगर आईरन सुल्पेट का एक गोल कर लिया हमने उसमें हमने मिला दिया तामबा तो अब आगे क्या होगा तो उसमें क्या होगा? कोई भी परतिकूरिया नहीं होगी अगला कुसम reproductive देखो निम्लिकित को उनकी घर्ती राथायनिक गटी वीदी के क्रम में विवस्ठित करें मेगनेसियम, पोटेसियम, लोहा, और सोना इनको इनकी रासायनिक गतिवीदि के गटते हुए करम में आपको जमाना है तो इसका कैसे जमाएंगे हम राइट आंसर क्या होगा इसको सबसे पले पोटेसियम, फिर क्या होगा मेगनेसियम, फिर लोगा और फिर सोना यह इनका सही करम हो जाएगा आगे देखो पंदरवा, धातों के बारे में इनमें से कौन सा कतन सत्य है, जो धातों के बारे में सही कर रहा है तो इसका राइट आंसर उपना हो जाएगा यह धातों यह आमतोर पर चमकदार होती है ऐसे ही आपको राइट आंसर करता है करना है जिन पर आम तोर पर लिखा हो क्योंकि एक दो क्या होता है उनमें अपवाद होते हैं ठीक है ना तो आम तोर पर ये चमकदार होती है लेकिन कुछ दातु है ये सी भी होती है जो चमकदार नहीं होती है ना तो इसलिए ये राइट आंसर करना है नेमने लिकित में से सबसे ज़्यादा उसको बस बाहर छोड़ दो ना तभी वह क्रिया करने लग जाएगी इसलिए उसको मिट्टी के तेल में संग्रित किया जाता है तो बताओ उस दातु का नाम क्या है इसको लगा लो स्थार बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट क्यूशन है तो राइट आं उसकत नहीं करेगी बताओ इनमेंसे वह कौन सी दातु है तो राइट आंसर हो जाएगा तामबा कौन सी दातु है तामबा 19 वा किश्टन लोहें में जंग लगने के लिए कोई भी लोहा होता है उसमें जंग लगने के पीचे क्या कारण होता है या पिर उसमें जंग लगने उच्छा जाता है धातुओं का वह गुण जिसके करण धातु को ठोक कर या मतलब उसको पीट कर बहुत पतली परत बनाई जा सकती है यह तो हमने पिछली वीडियो में भी देखा था उसको क्या बोलते हैं इसको अपना राइट आंसर हो जाएगा इसको क्या बोलेंगे लचि करें यानि कि उसको अगर हम बीट लिफ़ें तो वह क्या हो जाएगी फिल जाएगी प्रया हो जाए execute एके सब माते डात्यें ओकुंजन के साथ क्रिया कर और के क्या बनाते है, वो ओक्सीजन के साथ उन्हों से क्रिया Dopod अभी हमने देखता अधा नहीं में की मैंने एकसाथ हुए नेख attempted Mr.. sortie क्वा अगर बार्ट, कों सा में करें तो वो क्या बनाएगी क्या आपको बताना नहीं तो 22 एके राइट आंसर क्या होगा अपना बनाएगी ऑंवली और ना ही ओक्साइड बनाएग रहिए बनाएग connection ना तो खट्टा होगा ना मतलब यह आपको याद रखना और अधात विये तो कौन सा अक्साइड बनाएगी लेकिन दात विये लंबे तार बना सकती है अभी अमने देखाई था एक तो ता अगात वर दे लेकिन 23 वे का राइट आंसर क्या होगा इसका रोज़ा यह गलत यहां नहीं लचलापन यह गलत यह य तनू नहीं इसको क्या बलत तनू एसे कुछ इसका नाम है तनू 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 यह आदर को ठीक है न तो धात विये लंबातार बन जाती है इसको अभी हमने देखा बिटा केर तनू बोलते हैं इसको तनू करन होता है इनमें और जो पीट कर जिनको चोड़ा किया जा सकता है लेता है जो चांदी में सब्सें करेंट को सब्सेखक जाणी में आगा गा देंगे न तो यह पांस सेगेंड में पहूंच जाएगा तो सबसे ज्यादा सूचलक कौन हुआ चांदी तो यह आप से पोछ रहा हैं जान निमले लिकित में से किसे पीट कर पतली सीट बनाई जा सकती है जैसे मालो ऑक्षिजन इसको पीटा जासकता है क्या नहीं पीटा अगला क्यूसाने, वो धातु जो ठंडे पानी के साथ में 30 कृया करती है, यह तो अमने पिछले वीडियो में भी देखा था, तो पानी के साथ में कौन कृया करता है इनमें से, राइट आंसर हो जाएगा सोडियम, आपको पता है सोडियम को तो बाहर छोड़तो, बस वो जल् अधातू पूची थी लेकिन इसमें क्या पूच रहा है तो वो होगी पारा यह तो हमने प्छले वीडियो में भी डिसकस किया था और इसको याद कर लेना अब इसको याद करने के ट्रिक बता रहा हूं इसलिए लिए तो मैं किरा हूं दोस्तों वीडियो देखने का और हमारे साथ पढ़ने का यही आपको फायदा हैं अभी देखना इन में आपका confusion में दोर होगा और आपको यह अभी के भी याद होगा अभी हम यहाँ पर इस वीडियो को ध्यान से देखना यहा पर हम लिखते हैं अभी के अभी देखना याद होगा आपको अधातु लिख दिया अब इसमें बचों को बहुत ही तर्दा कंफ्यून होता है और बच्छे एकजां में गलत कर गयाते हैं एक तरफ है पारा उर एक तरफ ब्रोमीन तर्ल शैं किया आइ ठरल हैं तरल है जो तरल है और ब्रोमीन एक अधातु है जो क्या है तरल है लेकिन इनको कैसे याद करोगे तो देखो ध्यान से पारा में कितने सब्द हैं दो धातु में कितने सब्द हैं दो तो पारा में भी दो सब्द धातु में भी दो सब्द इसलिए इसके साथ हो जाएगा ब्रोमीन में नहीं होगी लेकिन जिन्होंने नहीं देखा भग गए तो रोते रह जाएंगे एक्जाम में फेल होंगे और यह कुसम तो आता ही आता है और बच्चों को दिक्कत होती है तो बताओ आपको इसमें आपको दिक्कत होगी या आप से पूछे कि वह कौन सी धातु है जो तरल होत सोडियम हायड्यौ रोकसौईड के साथ अभी क्रिया करती है तो उतन होने वाली गेस होती है अगर मतल вый हो सोडियम हाई रोकसौईड के साथ मुन्में अभी क्रिया करी तो बताओ कौन सी धात उतन होगी वह को बताने है तो 28 Lap का राइट आंसर क्या हो जाएगा वह करती हैं जिसका रच अंतर हो जाएगा हाईड्रोजन ही करती है कौन से गेस हाई रोजन लास्ट चूशन हाथ का स quests गर्म संधू नाइट्रिक एसीड क्रिया करता है और उत्पन करता है यह को इतने बड़े क्यूशन को तेंक्मिषन भी मतलो जितने याद होके तक तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर याद, म Nimleb, कुछ भी लिख़दें, कमेंट में, अपना राजिय का नाम ही लिख़दें, आपको कितने क्युषान आए, वही लिख़दें, बड़या लगाओ, तो अच्छा सा कमेंट ही करदें, लेकिन कमेंट जरूर करों करें, बागी मेरी बगवान चाहिए यही दुआ हैं कि आपको फिस्ट रेंक आए फिस्ट रेंक ना भी आए तो भी आपको जो इनाम है जो मिलने है 75,000 यह आपको भी मिले जो वीडियो को लाइट तक देख रहे हैं भई देखो मेनत तो आप भी कर रहे हो जो पहले ही बग गए वो मेनत कहा कर तो फिर मेनत कफल तो आपको ही मिलना चाहिए तो आपको ही मिलेगा टेस्ट जरूर दें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडिया प्राप्त करना चाहते हैं तो वो भी आपको हमारे एप पर ही मिलेगी ठीक है तो इनको जरूर प्राप्त करें आप मिलते हैं अब ने